क्या है Red House Mining एक ऐसी टेक्नीक जिसे 2015 में बैन होने के बावजूद उत्रकाशी टरनल में फसे 41 workers को rescue करने के लिए यूस किया गया एक ऐसी टेक्नीक जिसकी मदद से उत्रकाशी टरनल के last 12 मेटर्स को Take करके Breakthrough अचीव किया गया और 17 दिन से अंदर फसे हुए 41 वरकर्स को रेस्क्यू किया गया वेलकम टू मोजो स्टोरी मेरा नाम है हर्ज़त शर्मा आज की वीडियो में बात करेंगे रैट होल माइनिंग के बारे में 12 नवंबर को सुभा साड़े 5 बजे उत्तरकाशी के सिलक्यारा टनल में 41 मजदूर लेंड स्लाइड के चलते टनल के अंदर फस गए जो ग्राफिक आपके स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है इसमें आप टनल के कंस्ट्रक्शन साइट को डिटेल में समझ सकते हैं सिलक्यारा से लेकर बार गोट तक इस टनल का टोटल डिस्टेंस 4.5 किलो मेटर है सिलक्यारा से 270 मीटर अंदर टनल में एक लैंड स्लाइड हुआ जिसके चलते सिलक्यारा साइट की ओपनिंग बंद हो गई और 41 वर्कर्स टनल के अंदर ही ट्रैप हो गए उसके बाद शुरू हुआ भारत का सबसे बड़ा रेस्क्यो मिशन इन 41 वर्कर्स को बाहर निकालने का मिशन इस रेस्क्यो मिशन के अंदर NDRF, ITBP, SDRF, उत्राकंड पुलिस, DRDO समेथ बहुत सी एजेंसी एक साथ आई सबने मिलकर अंब्रेला फॉर्म में काम किया और वर्कर्स को बाहर निकालने की हर पॉसिवल कोशिश की टनल के ओपनिंग पर फसे पथरों को काटने के लिए औगर मशीन का इस्तमाल किया गया लेकिन 23 नवंबर को ये औगर मशीन भी फेल हो गई इसके बाद, last 12 मीटर के distance को डिक करने के लिए rat hole mining technique का इस्तमाल किया गया rat hole mining एक ऐसी टेकनीक है जिसका इस्तमाल primarily मेगालिया में coal mining के लिए किया जाता है rat hole world का इस्तमाल यहाँ पर जो narrow digging की जाती है coalने के लिए mine से उसके लिए किया गया है 23 नमबर को जब auger machine में failure हुआ तो administration ने ये तैय किया कि rat hole mining का साहरा लिया जाएगा और last के कुछ distance को dip किया जाएगा इस decision के बाद जाती से प्रसादी लोधी नाम के एक rat hole miner को बलाया गया जो जब site पे पहुँचे और site का मुएना किया तो उन्होंने media से बात करते हुए इस बात confirmation दिया कि अगले 24 से 48 गंटे के अंदर जो last 12 मीटर का distance है उसको dip कर लिया जाएगा और breakthrough अचीव कर लिया जाएग प्रसादी लोधी का कहना था कि उनके वरकर्स ने 800 मीटर की बजाए 600 मीटर के होल में भी rat hole mining की है तो यहां पर उनको rat hole mining करने में रिक्कर नहीं आएगी और ऐसा ही हुआ अगले कुछ घंटों के अंदर जो last distance था उसको breakthrough अचीव कर लिया गया और कल रात को सभी वरकर्स को इस ड्रनल से पहार निकाल दिया गया साल 2015 में National Green Tribunal ने इस rat hole mining की टेकनीक को illegal साबित किया था और बैन कर दिया था इस माइनिंग की टेकनीक के चलते बहुत से वरकर्स आए दिन माइन्स में ट्रैप होते थे जिसके चलते NGT ने यह डिसाइड किया था कि इस टेकनीक को बै बार एंदी